सोशल मेडिया में आपने कई ऐसे द्रिस देखे होंगे जब साइंड ने किसी आदमी को पटक दिया तो कभी दरजनों मोटर साइकल गिरा दिये या कभी मोटर साइकल या आटो से टकरा गये हो लेकिन अब जो हम आपको बताने जा रहे हैं उसकी वज़े से आप भी हैरान होगे जहां एक साइंड की चर्चा पूरे गाउं में होने लगी और उस साइंड के लिए पूलिस को घंटों मसकत करनी पड़ी जिसकी खास वज़े है कि एक साइंड एक घर के चट पर पहुंच गया लोग यह सोचकर परिसान है कि साइंड चट पर पहुंचा कैसे और उस भारी भरकम साइंड को चट से कैसे उतारा जाए यही वज़े रहे कि इस मामले के जानकारी पूलिस को देनी पड़ी तब जाकर कहीं साइंड को चट से नीचे उतारा गया तो चलिए आपको बताते हैं कि कहा साइंड ने यह कर्तब दिखाया उत्तर परदेश के फतेपूर जिले के कल्यानपूर थाना छेतर के पहुर गाउं में एक साइंड लड़ते लड़ते गेस्ट हाउस की चट पर चड़ गया साइंड को चट पर चड़ा देका स्थानिया लोगों की भीड लग गई सबको इस बात से हैरत हो रही थी कि साइंड इतनी उचाई पर पहुँचा कैसे देखते ही देखते आसपड़ोस में रहने वाले लोग जमा होने लगे और बात गाउं से निकल कर पुलिस थाने तक पहुँच गया ग्रामिनों ने साइंड को उतारने का प्रास किया लेकिन उन्हें सफलता नहीं मिली जिसकी वज़ा यह थी कि भारी भरकम साइंड को कैसे नीचे उतारते उन्हें कुछ समझ नहीं आया अस्थानियों के सूचना पर पुलिस आई जिसके बाद क्रेन मंगवाय गया और फिर ऑप्रेशन साइंड को अंजाम दिया गया क्रेन की साहता से साइंड को सुरक्षित छट से उतारा गया जिसके बाद अस्थानियों लोगों ने रहात के सांस लिये सांड के छट पर चड़ने के विसे में जब स्थानिय यूपकों से बात की गई तब वह भी नहीं बता पाया कि वह छट पर कैसे पहुचा आप भी सुनें अब आप अपने दिमाग के घोड़े को दोड़ाएं और सोचें कि इतना भारी भरकम सांड कैसे छट पर चड़ा होगा गोपाल सा को दीजिये इसाजत फिर इसी तरह की चोकानी वाली खबर लेकर हम आप तक पहुचेंगे अगर आपको हमारी खबर बहतर लगे तो लाइक कर हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरू करें और बेल को भी दबा दें ताकि आप तक खबर सबसे पहले पहुचें